हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल education person पर। तो दोस्तों आज आपके सामने फिर हाजिर हो गए हैं एक नई वीडियो के साथ में, जिसमें आपके लिए हम लेकर आ गए हैं सीआरपी ट्रेडमैन के हिंदी के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन को, जो कि आपके सीआरपी ट्रेडमैन के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन में पेपर से आपके लिए गए हैं। तो दोस्तों बने रहिए वीडियो के साथ में। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों से मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों अगर आपने हमारे Telegram Group को अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो आप हमारे Telegram Group को ज़रूर ज्वाइन करें, क्योंकि वहाँ पर आपको सीआरपी से रिलेटेड हिंदी, जीके और अदर जो भी हमारे सब्जेक्ट्स हैं उन सभी से रिलेटेड वीडियोज़ और पीडीएफ आपको फ्री में अवेलेबल कराए जा रहे हैं। तो हमारे Telegram Group का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हमने डाल दिया है, आप आसानी से वहां से Telegram Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। अपना पहला क्वेश्चन जो कि हमारे सीआरपी ट्रेडमैन के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से लिए गए हैं। देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। हमारा पहला क्वेश्चन है, नीचे दिए गए वाक्यों में से त्रुटि वाले वाक्य की पहचान करें। तो क्या छांटना दोस्तों, त्रुटि वाले वाक्य की पहचान हमें इनमें से करनी है। देखते हैं, ऑप्शन ए औलाद, ऑप्शन बी है हो तो, ऑप्शन सी ऐसा हो, या फिर ऑप्शन डी कोई त्रुटि नहीं। तो क्या है दोस्तों, औलाद हो तो ऐसा हो, कोई त्रुटि नहीं। इनमें से कौन से वाक्य में त्रुटि पाई गई है दोस्तों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन सी के साथ में, ऐसा हो। इसमें क्या है, इसमें त्रुटि पाई गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, दिए गए वाक्यों में से त्रुटि वाले वाक्य की पहचान करें। तो इसमें भी हमें त्रुटि वाले वाक्य की पहचान करनी है दोस्तों। हमारा ऑप्शन ए हमारा जहां देखो, ऑप्शन बी वहीं घास, ऑप्शन सी उग रही है, या फिर ऑप्शन डी कोई त्रुटि नहीं। तो क्या हो जाएगा हमारा वाक्य? वाक्य हो जाएगा हमारा जहां देखो वही घास उग रही है। इनमें से किस वाक्य में, सॉरी किस ऑप्शन में त्रुटि पाई गई है दोस्तों? जल्दी से टिक करके इसका राइट आंसर बताइए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी के साथ में, वही घास, सॉरी वही सॉरी उग रही है। ऑप्शन सी में हो जाएगा उग रही है। इसमें क्या है, इसमें त्रुटि पाई गई है, जहां देखो वही घास उग रही है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी में इसमें त्रुटि पाई गई है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों में से गलत वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। किसका दोस्तों? इसमें से गलत वर्तनी वाले शब्द का चयन हमें करना है। देखते हैं, ऑप्शन ए दृश्मन, ऑप्शन बी है भक्त, ऑप्शन सी हिंसा, या फिर ऑप्शन डी है भैया। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? गलत वर्तनी वाला शब्द इनमें से कौन से ऑप्शन में दिया गया दोस्तों? जल्दी से टिक करके बताओ।
तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता हमारा ऑप्शन ए के साथ में, दृश्मन। दृश्मन क्या हो जाएगा? ये गलत वर्तनी रूप हो जाएगा। इसका सही वर्तनी रूप क्या होगा? सही वर्तनी रूप हो जाएगा दोस्तों आपका इसका दुश्मन। दुश्मन, दुश्मन इसका सही वर्तनी रूप हो जाएगा और दृश्यमान इसका ये गलत वर्तनी रूप हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, नीचे दिए गए शब्दों में से गलत वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो इसमें भी हमें गलत वर्तनी वाला शब्द चयन करना है। देखते हैं, ऑप्शन ए दुराव्यवस्था, ऑप्शन बी है निरोगी, निरोगी, ऑप्शन सी है परिषद, या फिर ऑप्शन डी है साम्य। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? गलत वर्तनी रोग इस सॉरी गलत वर्तनी वाला शब्द इनमें से किसमें, कौन से ऑप्शन में देखने को मिला है? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, निरोगी। निरोगी क्या हो जाएगा? गलत वर्तनी रूप हो जाएगा। इसका सही वर्तनी रूप क्या होगा दोस्तों, कमेंट में जल्दी से बताइए। तो दोस्तों इसका सही वर्तनी रूप हो जाएगा हमारा निरोगी। निरोगी, निरोगी ये सही वर्तनी रूप हो जाएगा और गलत वर्तनी रूप हमारा निरोगी, ये गलत वर्तनी रूप हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, परमानंद का संधि विच्छेद क्या होगा? किसका? परमानंद दोस्तों शब्द दिया गया है, उसका संधि विच्छेद हमें बताना है। परमानंद का सही संधि विच्छेद क्या है? Option A Parama plus Nand, option B है परम प्लस आनंद, ऑप्शन सी है परम प्लस आनंद, या फिर ऑप्शन डी है हमारा परमा प्लस आनंद। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? परमानंद का सही संधि विच्छेद क्या रूप हो जाएगा? जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, परम प्लस आनंद, परमानंद का सही संधि विच्छेद रूप हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, जितेंद्रिय का सही संधि विच्छेद क्या होगा? किसका? जितेंद्रिय की सॉरी जितेंद्रिय का सही संधि विच्छेद रूप क्या है दोस्तों? ऑप्शन ए जित प्लस इंद्रिय, ऑप्शन बी है हमारा जित प्लस इंद्रिय, ऑप्शन सी है हमारा जित प्लस इंद्रिय, या फिर ऑप्शन डी में हमारा जित प्लस इंद्रिय। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? जितेंद्रिय का सही संधि विच्छेद रूप क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, जित प्लस इंद्रिय, जितेंद्रिय का सही संधि विच्छेद रूप हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
दोस्तों अगर आपने हमारे हिंदी से सिलेबस वाली वीडियो को अभी तक नहीं देखा, जो कि हमारे हिंदी से रिलेटेड सिलेबस वाली वीडियो है, जिससे कि आपके सीआरपी ट्रेडमैन में हिंदी से कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आने वाले हैं, अगर सिलेबस वाली वीडियो को नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें। उस वीडियो से आपको बहुत ही हेल्प मिलने वाली है आपके सीआरपी ट्रेडमैन के रिटन एग्जाम में, क्योंकि हमने आपको उस वीडियो में हिंदी के सभी चैप्टर वाइज सिलेबस के बारे में बताया है, कौन से चैप्टर से कितने क्वेश्चन आने की आपकी संभावना है। तो आप उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें। उसका वीडियो का लिंक भी हम इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ सही, सॉरी मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? किसका? नौ दो ग्यारह होना, इस मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन ए है हमारा समय देखना, ऑप्शन बी खिसक जाना, ऑप्शन सी गायब हो जाना, या फिर ऑप्शन डी नौ और दो ग्यारह होना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा दोस्तों? तो इसका राइट आंसर जाएगा हमारा ऑप्शन बी के साथ में। नौ दो नौ दो ग्यारह होना मतलब कि खिसक जाना। कहीं से अगर आप अगर आप कहीं पर खड़े हो, अगर आपको कोई बोल दे कि नौ दो ग्यारह हो जाओ तो मतलब वहाँ से खिसक जाओ। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है आड़े हाथों लेना। क्या? आड़े हाथों लेना मुहावरे का सही अर्थ क्या होगा? ऑप्शन ए स्वागत करना, ऑप्शन बी रास्ता रोकना, ऑप्शन सी अड़ जाना, या फिर ऑप्शन डी है हमारा खरी खरी सुनाना। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? क्या वाक्य दोस्तों? वाक्य दिया गया हमारा आड़े हाथों लेना। इस मुहावरे का सही अर्थ क्या हो जाएगा? इसका अर्थ हो जाएगा हमारा ऑप्शन डी खरी खरी सुनाना। आड़े हाथों लेना मतलब कि खरी खरी सुनाना। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है नीचे दिए गए वाक्यों में रिक्त स्थानों की उचित शब्दों द्वारा पूर्ति करें। तो क्या वाक्य दिया गया दोस्तों? हमारा वाक्य दिया गया है हमारा आपने मेरे घर पधार कर मुझे किया है। तो इसमें रिक्त स्थान दिया गया है, इसमें कौन सा शब्द आएगा देखते हैं। ऑप्शन ए है सुशोभित, ऑप्शन बी है गौरवान्वित, ऑप्शन सी है उन्नत, या फिर ऑप्शन डी हमारा गर्वयुक्त। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आपने मेरे घर पधार कर मुझे, इसमें क्या है, कौन सा शब्द आएगा दोस्तों? जल्दी से टिक करके जल्दी से बताइए इसका राइट आंसर। तो इसका राइट आंसर जाएगा हमारा ऑप्शन बी के साथ में, आपने मेरे घर पधार कर मुझे गौरवान्वित किया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, इस हार में एक एक मणि बहुमूल्य है। क्या है दोस्तों? खाली स्थान दिया गया है, इसमें कौन सा शब्द आएगा? इस हार में खाली स्थान एक एक मणि बहुमूल्य है। तो देखते हैं, option A Harshit, option B बची हुई, ऑप्शन सी गुथी हुई, या फिर ऑप्शन डी है छिपी हुई। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? कौन सा शब्द इसमें आएगा खाली स्थान में? जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में, गुथी हुई। इस हार में गुथी हुई एक एक मणि बहुमूल्य है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों अगर आप CRPF paramedical staff tradesman के रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे YouTube channel education person से इसके ट्रेडमैन के सॉरी सीआरपी ट्रेडमैन के रिटन एग्जाम की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं, जिसके लिए आपको आपको हमारे चैनल पर सीआरपी ट्रेडमैन से रिलेटेड प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर कराए जा रहे हैं, जिसको आप आसानी से ज्वाइन करके अपने रिटन एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। और आप हमारे Telegram Group को एक बार ज़रूर ज्वाइन करें, जिसमें आपको फ्री पीडीएफ आपको अवेलेबल कराई जाती हैं। तो दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, दुर्भिक्ष दुर्भिक्ष का संधि विच्छेद क्या होगा? किसका दुर्भिक्ष शब्द दिया गया है, इसका संधि विच्छेद क्या होगा? देखते हैं, ऑप्शन ए दुह प्लस अभिक्ष, ऑप्शन बी है हमारा दुह प्लस भेक्ष, ऑप्शन सी है हमारा दुह प्लस भिक्ष, या फिर ऑप्शन डी है दुर प्लस विवक्ष। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन सी के साथ में। दुर्भिक्ष का सही संधि विच्छेद कौन सा रूप हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दुह प्लस भिक्ष, दुर्भिक्ष। दुर्भिक्ष का सही संधि विच्छेद ऑप्शन सी हो जाएगा। देखते हैं दोस्तों अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक का संधि विच्छेद क्या होगा? किसका अत्यधिक शब्द दिया गया दोस्तों, इसका संधि विच्छेद हमें बताना है। तो देखते हैं, ऑप्शन ए अति प्लस अधिक, ऑप्शन बी है अति प्लस अधिक, ऑप्शन सी अत्या प्लस धिक, या फिर ऑप्शन डी है अत्या प्लस अधिक। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी बताइए। अत्यधिक का सही संधि विच्छेद रूप इनमें से कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर जाता है दोस्तों हमारा ऑप्शन बी के साथ में, अति प्लस अधिक, अत्यधिक का सही संधि विच्छेद रूप हो जाएगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, करुण का विलोम शब्द क्या होगा? किसका दोस्तों? करुण शब्द दिया गया है, इसका विलोम शब्द क्या होगा? देखते हैं। ऑप्शन ए आरुण, ऑप्शन बी है सबल, ऑप्शन सी दारुण या फिर ऑप्शन डी है निर्दयी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? करुण का सही विलोम शब्द इनमें से कौन सा? जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन डी के साथ में निर्दयी। करुण का सही विलोम शब्द हो जाएगा हमारा निर्दयी, करुण का विलोम हो जाएगा निर्दयी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, अतिवृष्टि का विपरीतार्थक शब्द क्या होगा? कौन सा शब्द दिया दोस्तों? शब्द दिया गया हमारा अतिवृष्टि, इसका हमें विपरीतार्थक शब्द बताना है। अतिवृ सॉरी सॉरी अतिवृष्टि का विपरीतार्थक शब्द कौन सा है? देखते हैं। ऑप्शन ए अल्पवृष्टि, ऑप्शन बी है ओलावृष्टि, ऑप्शन सी है अनावृष्टि या फिर ऑप्शन डी है स्वदेश। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? जल्दी से टिक करके बताओ। तो दोस्तों इसका राइट आंसर जाएगा हमारा ऑप्शन ए के साथ में अल्पवृष्टि। अतिवृष्टि का विपरीतार्थक शब्द हो जाएगा हमारा अल्पवृष्टि, जो कि आपके ऑप्शन ए में दिया गया है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा अल्पवृष्टि। अतिवृष्टि का विपरीतार्थक अल्पवृष्टि हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, कौन सा शब्द ऐला प्रत्यय से नहीं बनता है? तो दोस्तों क्या दिया गया है, इनमें से कौन सा शब्द ऐला, ऐला क्या है? ये ऐला प्रत्यय है। ये हमारा प्रत्यय किसे बोलते हैं? प्रत्यय उसे बोला जाता है जो शब्दांश के लास्ट में, मतलब कि जो शब्दांश के लास्ट में जोड़ा जाता है जिसे, उसे प्रत्यय बोला जाता है। और उपसर्ग किसे बोला जाता है? उपसर्ग बोला जाता है जो शब्दांश के स्टार्टिंग में, मतलब पहले जिसको जोड़ा जाता है उसे उपसर्ग बोला जाता है, और जो लास्ट शब्द के लास्ट में जोड़ा जाता है उसे हम प्रत्यय बोलते हैं। तो दोस्तों इसमें क्या पूछा गया है? इसमें पूछा गया है कौन सा शब्द ऐला प्रत्यय से नहीं बनता है। तो इनमें से कौन सा शब्द है दोस्तों जो हमारा ऐला शब्द ऐला प्रत्यय से नहीं बनेगा? जल्दी से बताओ। ऑप्शन ए हमारा मटेला, ऑप्शन बी कसेला, ऑप्शन सी मैला या फिर ऑप्शन डी है विषैला। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा? ऐला प्रत्यय इनमें से किस में नहीं है? जल्दी से टिक करके बताइए। तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में मैला। मैला में इनमें से ऐला मतलब क्या है, ऐला प्रत्यय का प्रयोग नहीं किया गया है। और इन सभी में मैला, कटेला, मटेला और विषैला, इनमें क्या है, ये ऐला शब्द लास्ट में बोला जाएगा। जैसे आप देख सकते हो, मैं आपको एक समझा देता हूँ एग्जाम्पल के तौर पर। इसका राइट आंसर तो हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, और एग्जाम्पल दे देता हूँ ऐला, जैसे कि आप बोल सकते हो मट प्लस ऐला, ये क्या बन जाएगा? अगर हम इसे एक शब्द बोलेंगे तो ये बन जाएगा मटैला, सॉरी ये मटमैला है ना, मट प्लस मैला हो जाएगा ये।
तो ये क्या हो जाएगा? मट, मटमैला। तो इसमें क्या आ जाएगा? इसमें लास्ट में ऐला शब्द, ऐला प्रत्यय लगाया गया है। इस प्रकार से आपका जो हमारा मैला है इसमें ऐला प्रत्यय का प्रयोग नहीं किया गया है, इसीलिए ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से मैला में ऐला प्रत्यय का प्रयोग नहीं किया गया है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, चिकनाहट में प्रयुक्त प्रत्यय है। तो दोस्तों फिर प्रत्यय से क्वेश्चन आया है, कौन सा शब्द है? चिकनाहट शब्द दिया गया है और इसमें पूछा गया है इनमें से इसमें कौन सा, इनमें सॉरी चिकनाहट में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा है। चारों शब्दों में से इनमें से कौन सा प्रयुक्त है, कौन सा प्रत्यय प्रयुक्त है चिकनाहट में? देखते हैं। ऑप्शन ए आहट, ऑप्शन बी नाहट, ऑप्शन सी पट या फिर ऑप्शन डी है हट। तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा दोस्तों? वो मैंने अभी बताया है, जो शब्दांश या फिर वाक्य के लास्ट में जिसे जोड़ा जाता है उसे प्रत्यय बोला जाता है। तो इसमें क्या कौन सा हो जाएगा प्रत्यय, जल्दी से टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए के साथ में, चिकनाहट। चिकनाहट में क्या हो जाएगा? आहट। देख सकते हो आप, जैसे कि चिकनाहट, चिकनाहट, चिकनाहट में क्या आ रहा है लास्ट में? आहट आपको दिख रहा होगा, आहट, चिकना, आ, ना के बाद में क्या आ रहा है? आहट, चिकनाहट। चिकनाहट में कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन ए, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, चिकनाहट में आहट प्रत्यय प्रयुक्त हो जाएगा, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, जिसका कोई इलाज ना हो वाक्यांश के लिए एक शब्द का चयन करें। किसका? जिसका कोई इलाज ना हो, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या प्रयुक्त होगा दोस्तों? ऑप्शन ए संक्रामक, ऑप्शन बी नासुर, ऑप्शन सी है घा, सॉरी असाध्य, या फिर ऑप्शन डी है हमारा घाव। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी टिक करके बताओ। तो इसका राइट आंसर जाता दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में, असाध्य। जिसका कोई इलाज ना हो उसे असाध्य बोला जाता है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है, पदार्थ का सबसे छोटा इंद्रिय ग्राह्य विभाग या मात्रा है। क्या है दोस्तों? पदार्थ का सबसे छोटा इंद्रिय ग्राह्य विभाग या मात्रा क्या है इनमें से? देखते हैं। ऑप्शन ए टुकड़ा, ऑप्शन बी अणु, ऑप्शन सी हिस्सा, या फिर ऑप्शन डी है भाग। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका राइट आंसर जाता है हमारा ऑप्शन बी के साथ में, पदार्थ का सबसे छोटा इंद्रिय ग्राह्य विभाग या फिर मात्रा अणु होता है, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन।
हमारा अगला क्वेश्चन है, अरविंद का अर्थ है किसका? अरविंद का अर्थ क्या होता है दोस्तों? Option A Sagar, option B Surya, option C कमल या फिर ऑप्शन डी मुख। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से बताइए। अरविंद का क्या अर्थ होगा? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन सी के साथ में। अरविंद का अर्थ होता है कमल, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। देखते हैं अगला क्वेश्चन। हमारा अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दो बालक सॉरी यह दो बालक किसके हैं का शुद्ध रूप क्या होगा? तो दोस्तों ये वाक्य दिया गया है हमारा एक, यह दो बालक किसके हैं, इस वाक्य का हमें शुद्ध रूप बताना है कि इनमें से इसका कौन सा शुद्ध रूप होगा। तो देखते हैं ऑप्शन ए हमारा ये दो बालक किसके हैं, ऑप्शन बी है यह किसके बालक हैं, ऑप्शन सी ये दो बालक हैं, या फिर ऑप्शन डी हमारा यही दो बालक हैं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, जल्दी से टिक करके बताइए। यह दो बालक किसके हैं, इसका शुद्ध रूप कौन सा होगा? तो इसका राइट आंसर जाएगा दोस्तों हमारा ऑप्शन ए के साथ में, ये दो बालक किसके हैं, यह इसका शुद्ध रूप हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगर आप हमारे YouTube channel education person पर अभी नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। दोस्तों आप एक बार जो हमारा सीआरपी ट्रेडमैन में हिंदी के क्वेश्चन आने वाले हैं उससे रिलेटेड हमने आपको अलग से एक सिलेबस पर वीडियो बनाई है, जिसमें आपके टोटली हिंदी के चैप्टर वाइज सिलेबस को डिस्कशन किया है। आप एक बार उस वीडियो को ज़रूर देखें, जिससे कि आपके ट्रेडमैन के एग्जाम में बहुत हेल्प होने वाली है। तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, उस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में।